इस वीडियो में हम बात करेंगे Judgement Debtor के बारे में। सीपीसी में आपने जरूर Judgement Debtor के बारे में सुना होगा। सिविल प्रोसीजर कोड 1908 का section 2 clause 10 Judgement Debtor के बारे में बात करता है। ये ऐसे व्यक्ति को कहा जाता है जिसके अगेंस्ट जजमेंट पारित किया गया है या फिर कोई ऑर्डर एग्जीक्यूशन के लिए दिया गया है। कोर्ट के द्वारा दी गई कोई भी डिक्री एक फॉर्मल एक्सप्रेशन होती है जो कि सिविल केसेस में दोनों पार्टीज के फेवर में की जाती है, जहां पर Judgement Debtor लूजिंग पार्टी होती है जो कि केस हार गई होती है और अपोजिट पार्टी जिसके फेवर में फैसला सुनाया जाता है उसे Judgement Creditor कहा जाता है। जब कोर्ट अपना फैसला सुनाती है तो Judgement Debtor फैसले में सुनाई गई कंडीशन को मानने के लिए लीगली बाउंड हो जाता है और इस फैसले में कोई भी अमाउंट पे करने के लिए कहा जा सकता है, किसी काम को करने के लिए कहा जा सकता है। लेकिन जब Judgement Debtor कोर्ट के फैसले को मानने से इनकार कर देता है या फिर फेल हो जाता है या फिर कोर्ट की कंडीशन को पूरा करने में फेल होता है तो Judgement Creditor को ये अधिकार दे दिया जाता है कि वो कोर्ट से एनफोर्समेंट ऑर्डर ले सकता है और कोर्ट के द्वारा दिए गए जजमेंट को फोर्सफुली लागू करवा सकता है। सिविल प्रोसीजर कोड में कई तरह के एनफोर्समेंट मैकेनिज्म दिए गए हैं जिन्हें कि Judgement Debtor के खिलाफ यूज किया जा सकता है, जैसे कि attachment of property. Court Judgement Debtor की प्रॉपर्टी को अटैच करवा सकती है ताकि डेप्ट को चुकाया जा सके और इसमें कोर्ट अपने जजमेंट की एग्जीक्यूशन फोर्सफुली करवाती है, जिसमें कि Judgement Debtor के एसेट्स को भी सीज किया जा सकता है। इसके अलावा कोर्ट के पास अरेस्ट या फिर डिटेंशन की पावर भी होती है। कुछ केसेस में Judgement Debtor को अरेस्ट करने के लिए या फिर डिटेंशन में रखने के लिए भी कहा जा सकता है। Judgement Debtor के लीगल रिसोर्सेज की बात करें तो उसे ये राइट होता है कि वो कोर्ट के डिसीजन को अपील या फिर रिव्यू के जरिए से चैलेंज कर सकता है। तो ये था वीडियो Judgement Debtor के ऊपर। होप कि ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा। वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।